Trading in the zone chapter ten. Trading पर बिलीफ्स का इम्पैक्ट। यदि बाहरी वातावरण खुद को अनंत कॉम्बिनेशन में एक्सप्रेस कर सकता है तो हमारे एग्जिस्टेंस के बारे में अवेलेबल बिलीफ्स भी अनलिमिटेड हैं। यहाँ पर सीखने के लिए बहुत कुछ है। इस कहावत का यह विस्तृत रूप है। फिर भी ह्यूमैनिटी के नेचर के बारे में एक जनरल ऑब्जर्वेशन बनाने के लिए मैं कहूँगा कि हम निश्चित ही इस तरीके से अपनी लाइफ को नहीं जीते हैं जो इस कहावत के साथ कंसिस्टेंट होती है। यदि यह सत्य है कि कुछ भी बिलीव करना पॉसिबल है तो हम क्यों एक दूसरे से आर्ग्यू करते हैं और एक दूसरे से फाइट करते हैं? क्यों ये सही नहीं कि हम इस तरीके से अपनी लाइफ को एक्सप्रेस नहीं करते जो इस बात को रिफ्लेक्ट करे जो कि हमने सीखी है? यहाँ पर हमारे खुद के बिलीफ्स की वैलिडिटी को दूसरों को मनवाने और दूसरों के बिलीफ्स को डिनाई करने के पीछे जरूर कुछ है। छोटे से लेकर बड़े तक, कम से लेकर सबसे महत्वपूर्ण तक सभी कॉन्फ्लिक्ट्स को कंसिडर करो, फिर चाहे व्यक्तियों के बीच हो, कल्चर के बीच हो, समाज के बीच हो या देशों के बीच हो, ये सब कॉन्फ्लिक्टिंग बिलीफ्स के कारण होते हैं। हमारे बिलीफ्स के कौन से गुण हमें विपरीत बिलीफ्स के प्रति इंटॉलरेंट बनाते हैं? कुछ केसेस में हम इतने इंटॉलरेंट होते हैं कि अपने पॉइंट को साबित करने के लिए एक दूसरे को मार भी सकते हैं। मेरी पर्सनल थ्योरी ये है कि वे बिलीफ्स केवल स्ट्रक्चर्ड एनर्जी ही नहीं है, बल्कि ऐसी एनर्जी भी है जो कि कॉन्शियस हैं। एटलीस्ट कुछ स्तर का अवेयरनेस उनमें होती है। अदरवाइज हम बाहर से कैसे जान पाते कि हमारे माइंड के इनसाइड में क्या है? हम कैसे जान पाते कि हमारे एक्सपेक्टेशंस फुलफिल हो गई हैं? हम कैसे जान पाते कि वे फुलफिल नहीं हुई है? हम कैसे जान पाते कि जिन इंफॉर्मेशन और वातावरण से हम सामना कर रहे हैं वे हमारे बिलीफ्स के साथ कॉन्ट्राडिक्ट कर रही हैं? इसकी इकलौती एक्सप्लेनेशन मेरे पास यही है कि प्रत्येक बिलीफ्स कुछ स्तर की अवेयरनेस या सेल्फ अवेयरनेस रखता है, जिसके कारण यह ऐसे फंक्शन करता है। एनर्जी का यह आइडिया जो कुछ स्तर की अवेयरनेस रखता है, यह कुछ लोगों के लिए स्वीकारने में डिफिकल्ट हो सकता है, लेकिन यहाँ कई ऑब्जर्वेशन है जो कि हमारे व्यक्तिगत नेचर और सामूहिक नेचर के बारे में हम बना सकते हैं, जो कि पॉसिबिलिटी को सपोर्ट करता है। पहला, सभी लोग चाहते हैं कि दूसरे उस पर बिलीव करें। यह मैटर नहीं करता कि आपके बिलीफ्स क्या हैं, लेकिन जब आप पर लोग बिलीव करते हैं तो आपको अच्छा फील होता है। मुझे लगता है यह पॉजिटिव फीलिंग यूनिवर्सल है, मतलब कि यह सबके लिए लागू होती है। इसके विपरीत कोई भी यह नहीं चाहते कि उसको डिसबिलीव किया जाए, यह अच्छा फील नहीं करवाता। यदि मैं कहूँ कि मैं तुम पर विश्वास नहीं करता, तो जिस तरह की नेगेटिव फीलिंग आपकी बॉडी और माइंड में रेजोनेट होगी वह भी यूनिवर्सल होती है। उसी तरीके से कोई भी यह पसंद नहीं करता कि कोई हमारे बिलीफ्स को चैलेंज करे। चैलेंज एक अटैक की तरह फील होता है।
बिलीफ्स की परवाह किए बिना सभी लोग खुद को और अपने बिलीफ्स को डिपेंड करते हैं और सिचुएशन के अनुसार वापस अटैक करते हैं। खुद को एक्सप्रेस करते समय हम चाहते हैं कि सभी हमें सुने। यदि हमें लगता है कि हमारी ऑडियंस हमें अटेंशन नहीं दे रही तो हमें कैसा फील होता है? नॉट गुड. अगेन मुझे लगता है कि यह रेस्पॉन्स भी यूनिवर्सल होता है। इसके विपरीत एक गुड लिसनर बनना इतना मुश्किल क्यों है? क्योंकि एक गुड लिसनर बनने के लिए हम खुद को किस तरह से एक्सप्रेस करेंगे, ये सोचे बिना एक्चुअली में हमें सुनना पड़ेगा। बिना इंटरप्ट किए सुनने की इनेबिलिटी के पीछे का फोर्स क्या है? क्या हम अपने जैसे बिलीफ्स वाले लोगों के साथ रहना पसंद नहीं करते? क्योंकि ऐसा करने पर वह कंफर्टेबल और सिक्योर फील करती हैं। क्या हम अपने से अलग और कॉन्फ्लिक्टिंग बिलीफ्स वाले लोगों को अवॉइड नहीं करते? क्योंकि यह हमें अनकंफर्टेबल लगता है। बॉटम लाइन यह है कि जिस पल में हम बिलीव को ग्रहण करते हैं, यह ऐसा लगता है जैसे इसने खुद का जीवन पा लिया हो, जिसके कारण हम इसकी ओर अट्रैक्टेड होते हैं और इसे पसंद करते हैं और इसके विपरीत बिलीफ्स को नापसंद करते हैं। ये मानते हुए कि यहाँ बहुत डाइवर्जेंट बिलीफ्स भी एग्जिस्ट करती हैं। यही ये अट्रैक्शन या कंफर्ट और डिस्कम्फर्ट की फीलिंग यूनिवर्सल होती है। एक बिलीफ की प्राथमिक विशेषताएं। आपके मेंटल एनवायरनमेंट में ट्रेडिंग के पांच फंडामेंटल ट्रूथ को इफेक्टिव तरीके से इंस्टॉल करने के लिए यहाँ तीन बेसिक विशेषताएं हैं जिन्हें आपको समझना होगा। फर्स्ट, बिलीफ्स खुद से एक जीवन ग्रहण कर लेते हैं, जिसकी वजह से जो इन बिलीफ्स को प्रेजेंट फॉर्म को अल्टर करता है उसे ये रेजिस्ट करते हैं। सेकंड, सभी एक्टिव बिलीफ्स कुछ न कुछ एक्सप्रेशन की मांग करते हैं। थर्ड, चाहे हम बिलीफ्स की एग्जिस्टेंस के बारे में जागरूक हो या ना हो, इसकी परवाह किए बिना ये बिलीफ्स अपना काम जारी रखते हैं। नंबर वन, जो बिलीफ्स की प्रेजेंट फॉर्म को अल्टर करता है, बिलीफ्स उसे रेजिस्ट करते हैं। हम शायद बिलीफ्स अपनी स्ट्रक्चरल इंटीग्रिटी मेंटेन कैसे करते हैं इसकी डायनेमिक्स को नहीं समझते, लेकिन हमें इसे करते हुए ऑब्जर्व कर सकते हैं। यहाँ लोगों के बहुत से एग्जाम्पल्स हैं जो किसी इश्यू में बिलीव करते हैं, जो इतना पावरफुल होते हैं कि वे अपने बिलीफ्स को वॉयलेट करने के बजाय खुद को टॉर्चर करना पसंद करते हैं। यह केवल एक डेमोन्स्ट्रेशन है कि बिलीफ्स कितने पावरफुल हो सकती हैं। बिलीफ्स एक प्रकार की एनर्जी या फोर्स का संगठन है जो नेचुरली दूसरे फोर्स को रेजिस्ट करता है। क्या इसका अर्थ ये है कि वे बिलीफ्स ऑल्टर ही नहीं किए जा सकते? नहीं, ऐसा नहीं है। इसका अर्थ केवल ये है कि हमें ये समझना होगा कि इनके साथ कैसे काम करना है। बिलीफ्स को अल्टर किया जा सकता है, लेकिन वैसे नहीं जैसा कि ज्यादातर लोग सोचते हैं। मैं मानता हूं कि एक बार एक बिलीफ फॉर्म हो जाता है तो यह डिस्ट्रॉय नहीं किया जा सकता। दूसरे शब्दों में कहे तो यहाँ हम कुछ नहीं कर सकते जो किसी बिलीफ के एग्जिस्ट होने का कारण बने, और इस तरीके से नष्ट भी नहीं कर सकते कि वे कभी एग्जिस्ट ही नहीं करते थे। यह फिजिक्स के बेसिक लॉ से विस्थापित किया गया है। अल्बर्ट आइंस्टाइन और साइंटिफिक कम्युनिटी के दूसरे लोगों के अनुसार एनर्जी ना तो क्रिएट की जा सकती है और ना ही डिस्ट्रॉय की जा सकती है, यह केवल ट्रांसफॉर्म की जा सकती है। यदि बिलीफ्स एनर्जी है, स्ट्रक्चर्ड कॉन्शियस एनर्जी, तो फिजिक्स के लॉ बिलीफ्स पर भी लागू होंगे। यदि आप जानते हैं कि कोई आपको डिस्ट्रॉय करने की कोशिश कर रहा है तो आप कैसे रिस्पॉन्ड करेंगे? आप खुद को डिफेंड करेंगे, फाइट बैक करेंगे और शायद आप पहले से ज्यादा स्ट्रॉन्ग बन जाएंगे। प्रत्येक इंडिविजुअल बिलीफ हमारी आइडेंटिटी का एक कंपोनेंट होता है। तो क्या ये एक्सपेक्ट करना वाजिब नहीं कि यदि कोई हमें डराने की कोशिश करे तो प्रत्येक इंडिविजुअल बिलीफ्स ऐसे रिस्पॉन्ड करे जैसे कि सभी पार्ट्स कलेक्टिवली रिस्पॉन्ड करते हैं। यह सेम प्रिंसिपल सच होता है यदि हम ऐसे एक्ट करने का ट्राई करते हैं जैसे कि कोई परेशानी खड़ी करने वाला कोई बिलीफ एग्जिस्ट ही नहीं करता। यदि हम सुबह जगें और वे सभी जिनको आप जानते हैं वे आपको इग्नोर करें जैसे कि आप एग्जिस्ट ही नहीं करते, तो आप कैसे रिस्पॉन्ड करोगे? आप शायद ज्यादा समय नहीं लगाओगे किसी को पकड़कर उन्हें जबरदस्ती आपको जानने के लिए फोर्स करने में। अगेन, यदि आप पर्पजफुली इग्नोर किए गए हैं तो प्रत्येक इंडिविजुअल बिलीफ भी इसी तरीके से एक्ट करेंगे। यह हमारे जागृति में खुद को प्रेशर करने का, फोर्स लगाने का तरीका ढूंढ लेंगे। हमारे बिलीफ्स के साथ काम करने का सबसे इफेक्टिव और सरल तरीका यह है कि इन्हें इनएक्टिव और नॉन फंक्शनल तरीके से रेंडर करें, उनसे एनर्जी को बाहर निकालकर। मैं इस प्रोसेस को डीएक्टिवेशन कहता हूँ। डीएक्टिवेशन के बाद बिलीफ की ओरिजिनल स्ट्रक्चर वैसी ही रहती है, यहाँ बदलती नहीं है। डिफरेंस यह होता है कि बिलीफ की अब कोई एनर्जी नहीं होती, बिना एनर्जी के इसमें फोर्स की तरह एक्ट करने का पोटेंशियल भी नहीं रहता। सेकंड, सभी एक्टिव बिलीफ्स एक्सप्रेशन की डिमांड करते हैं। बिलीफ्स को दो कैटेगरी में रख सकते हैं, एक्टिव और इनएक्टिव। इन दोनों में सिंपल सा अंतर है। एक्टिव बिलीफ्स एनर्जाइज्ड होते हैं, वे इंफॉर्मेशन के हमारे परसेप्शन पर फोर्स की तरह एक्ट करने के लिए इनफ एनर्जी रखते हैं। एक इनएक्टिव बिलीफ एकदम इसके विपरीत होता है। यह एक ऐसा बिलीफ है जो कई कारणों की वजह से कोई एनर्जी नहीं रखता। जब मैं यह कहता हूं कि सभी एक्टिव बिलीफ्स एक्सप्रेशन की डिमांड करती हैं तो मेरा मतलब यह नहीं कि हमारे मेंटल इन्वायरमेंट में मौजूद सभी बिलीफ्स एक साथ खुद को एक्सप्रेस करते हैं। एग्जाम्पल के लिए यदि मैं आपको पूछूं कि आज इस वर्ल्ड के साथ क्या गलत हुआ है, तो यह गलत शब्द आपके माइंड में केवल उन आइडियाज को लाएगा जो कि इस वर्ल्ड में परेशानी वाले हैं, वरना शायद यहाँ कुछ ऐसा नहीं है जो इस वर्ल्ड के बारे में परेशानी वाला हो। पॉइंट ये है कि यदि आप मानते हैं कि यहाँ कुछ गलत है, फिर भी आपने मेरे क्वेश्चन पूछने से पहले इसके बारे में नहीं सोचा होगा, लेकिन जिस पल मैंने क्वेश्चन पूछा तो तुरंत ही उस इश्यू पर आपके बिलीफ्स फॉर्मेशन में आ गए। मैंने कहा कि एक्सप्रेस किए जाने की डिमांड करती हैं, क्योंकि एक बार किसी चीज़ के कारण हमारे बिलीफ्स ट्रिगर हो जाते हैं तो ऐसा लगता है जैसे रिलीज़ हो रही एनर्जी के प्रवाह को हम रोक ही नहीं सकते। यह विशेषकर इमोशनली सेंसिटिव इश्यूज़ और ऐसे बिलीफ्स जिनको लेकर हम पैशनेट हैं, उनके लिए सत्य है। आप शायद पूछे कि मैं अपने बिलीफ्स को एक्सप्रेस होने से क्यों रोकूँगा? इसके कई कारण हो सकते हैं। एक सिनेरियो को कंसीडर करो, जिसमें आप वर्क प्लेस पर अपने से सुपीरियर से इंटरेक्ट करते हैं और यह पर्सन कुछ ऐसा कह रहा है जिसे आप बिल्कुल भी सहमत नहीं है। तो क्या आप आपके ट्रुथ को एक्सप्रेस कर देंगे या होल्ड बैक करेंगे? यह उस बिलीफ पर डिपेंड करेगा। शायद आप अपने बॉस की तरफ़ देखकर सहमति में अपना सिर हिलाओगे, लेकिन क्या आपका माइंड एग्री है? और क्या आपका माइंड उस वक्त शांत है? बिल्कुल भी नहीं। इस स्थिति में आपके बिलीफ्स अभी भी एक्सप्रेशन की डिमांड कर रहे हैं, मगर ये एक्सप्रेस नहीं किए गए हैं, क्योंकि एक काउंटर एक्टिंग फोर्स की तरह दूसरा बिलीफ एक्ट कर रहा है। यह एक एग्ज़ाम्पल है कि कैसे हमारे बिलीफ्स एक्सप्रेस होने की डिमांड करते हैं, लेकिन तब क्या होगा जब एक से ज़्यादा बिलीफ्स हमारे इंटेंट, गोल, ड्रीम्स और डिज़ायर के साथ कॉन्फ्लिक्ट में होते हैं। इस तरह के कॉन्फ्लिक्ट के प्रभाव हमारी ट्रेडिंग पर भी पड़ते हैं, जैसा कि हम पहले सीख चुके हैं कि बिलीफ्स डिस्टिंक्शन क्रिएट करते हैं। जो आपने बिलीफ्स के नेचर के बारे में समझा है उसके संदर्भ में यदि आप अब भी ट्रेड करते समय negative state of mind experience करते हैं तो आप यह अज्यूम कर सकते हैं कि संभावित आउटकम के बारे में आप जो जानते हैं और आपके मेंटल एनवायरनमेंट में किसी और चीज़ के बारे में आर्ग्यू कर रहे हैं, उस बिलीफ के बीच में कुछ कॉन्फ्लिक्ट है। यह बात ध्यान में रखो कि सभी एक्टिव बिलीफ्स कुछ एक्सप्रेशन की डिमांड करते हैं, फिर चाहे आप चाहें या ना चाहें। प्रोबेबिलिटीज में सोचने के लिए आपको यह बिलीव करना होगा कि मार्केट में प्रत्येक मोमेंट यूनिक होता है। जब आप फंक्शनल लेवल पर बिलीव करते हैं कि प्रत्येक एज का यूनिक आउटकम होता है, तो आप एक ऐसा स्टेट ऑफ़ माइंड फील करोगे जो डर, स्ट्रेस और एंजाइटी से फ्री होता है। एक यूनिक आउटकम वह होता है जो हमने पहले कभी अनुभव नहीं किया है, इसलिए यह ऐसा है जिसे हम पहले से जान ही नहीं सकते। यदि यह नोन होता तो यह यूनिक नहीं होता। जब आप नहीं जानते कि आगे क्या होने वाला है तो आप मार्केट से एग्जैक्टली क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं। यदि आपने कहा कि मैं नहीं जानता तो आप एकदम राइट हैं। यदि आप ये मानते हैं कि कुछ ऐसा होगा जिसे आपको जानने की ज़रूरत नहीं है तो मार्केट को थ्रेटनिंग और पेनफुल तरीके से इंटरप्रेट करने का पोटेंशियल कहाँ से आएगा? थर्ड, हमारे मेंटल एनवायरनमेंट में हम बिलीफ्स की एग्जिस्टेंस के बारे में जागरूक हैं।
इसकी परवाह किए बिना ही ये बिलीफ्स काम करते रहते हैं। हमें किसी बिलीफ के बारे में जागरूक होने या याद रखने की ज़रूरत नहीं होती, फिर भी ये हमारे बिहेवियर और इंफॉर्मेशन के परसेप्शन पर काम करते रहते हैं। मैं जानता हूँ कि इस पर बिलीव करना मुश्किल है कि हमारे जाने बिना ही कोई चीज़ हमारी लाइफ पर कैसे इम्पेक्ट डाल सकती है। लेकिन जब आप इसके बारे में सोचते हो तो आप जान पाओगे कि हमारी ज़्यादातर लर्निंग अनकॉन्शियस और सबकॉन्शियस लेवल पर स्टोर रहती है। यदि मैं आपसे पूछूँ कि उन सभी स्किल्स को याद करो जो आपने confidence के साथ एक कार ड्राइव करने के लिए ज़रूरी होती है तो चांसेस है कि आप सभी को याद नहीं कर पाओगे, जिन पर आपको गाड़ी चलाते वक्त कंसंट्रेट करना पड़ता है। पहली बार मुझे एक टीनेजर को ड्राइविंग सिखाने का अवसर मिला था। मैं बहुत अमेज्ड था ये देखकर कि यहाँ कितना कुछ है सीखने के लिए। कितनी सारी प्रोसेस को मैंने फॉर ग्रांटेड ले लिया था। संभवतः इसका बेस्ट एग्जाम्पल वह व्यक्ति है जो ड्रिंक करके ड्राइव कर रहा है। किसी गिवन डे या नाइट को यहाँ शायद हज़ारों लोग ड्रिंक करके गाड़ी चलाते हैं और उन्हें किसी पॉइंट ए और पॉइंट बी तक जाने के बीच का कुछ भी पता नहीं होता। यह इमेजिन करना मुश्किल है कि यह कैसे संभव है। जब तक आप ड्राइविंग स्किल्स को और किसी के बिलीफ्स को ऑटोमेटिकली ड्राइव करने की योग्यता मानते हैं, फिर चाहे वे इसके बारे में अवेयर हो या नहीं हो। दूसरे शब्दों में कहें तो ड्राइविंग स्किल्स ऐसी स्किल है जो किसी के सबकॉन्शियस लेवल से ऑपरेट होती है। वैल्यूएशन एंड ट्रेडिंग, ये विशेषताएँ हमारी ट्रेडिंग में कैसे लागू होती है, ये भी बहुत गहन है। ट्रेडिंग एनवायरनमेंट वेल्थ को संचित करने की अनलिमिटेड अपॉर्चुनिटीज का एक अरेना ऑफर करता है, लेकिन केवल इसलिए क्योंकि मनी अवेलेबल है और हम इसको पाने की संभावनाओं को परसीव कर सकते हैं, इसका मतलब ये नहीं कि हम सेल्फ इवैल्यूएशन का भी अनलिमिटेड सेंस रखते हैं। दूसरे शब्दों में कहें तो कितना मनी हमारे लिए चाहते हैं, कितना मनी हम परसीव करते हैं और कितना मनी हम डिजर्व करते हैं, इसके बीच में बहुत बड़ा गैप हो सकता है। सभी के पास सेल्फ इवैल्यूएशन का सेंस होता है। इस सेंस को डिस्क्राइब करने का सबसे सरल तरीका यह है कि सभी कॉन्शियस और सबकॉन्शियस एक्टिव बिलीफ्स की लिस्ट बनाओ जो आपके ग्रेटर लेवल की सक्सेस पाने के लिए आर्ग्यू करने का पोटेंशियल रखते हैं। यदि आप आपकी सक्सेस के लिए नेगेटिवली चार्ज बिलीफ से ज़्यादा पॉजिटिवली चार्ज बिलीफ्स आर्ग्यू करते हुए पाते हैं तो आप सेल्फ इवेल्युएशन का पॉजिटिव सेंस रखते हैं, अदरवाइज आप सेल्फ इवेल्युएशन का नेगेटिव सेंस रखते हैं। मैं यहाँ यह नहीं कह रहा कि जो बिलीफ्स आपके पॉजिटिव सेल्फ इवेल्युएशन को एक्सपेंड करने से रोक रहा है उसे डीएक्टिवेट कर दो, क्योंकि आप ये नहीं कर सकते हैं। लेकिन आपको ऐसे बिलीफ्स को लेकर अवेयर होना होगा और जब ये बिलीफ्स अपने आप को एक्सप्रेस करने की कोशिश करें तो इनको कंपनसेट करने के लिए आपको स्पेसिफिक स्टेप्स लेने होंगे।